नमस्कार दोस्तों, quality Magnify इंडिया में मैं आपका दोस्त दीपक कुमार सामल आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेरा प्रयास रहता है कि मैं आपके लिए नए नए वीडियो लेके आऊं जिसको आप अपने प्रोफेशनल लाइफ में इस्तेमाल करें और उससे आप फायदा लें और अपना प्रोफेशनल लाइफ में इस्तेमाल करके और भी आगे बढ़ें। दोस्तों, आप अगर मेरे वीडियो देखे होंगे तो मैं welding रिलेटेड वीडियो बहुत बनाया पहले, जिसमें welding प्रोसेसेस हैं, welding का डिफेक्ट्स हैं, welding सिंबल्स हैं, कुछ NDT मेथड्स हैं, मगर वो विस्तार में बताए गए हैं। हर मेथड्स, हर प्रोसेस, हर welding का डिफेक्ट्स वगैरह वो सब विस्तार में बताए गए हैं। मैं एक ऐसा पर्टिकुलर वीडियो बना बना रहा हूँ जिसमें जो नए बंदे हैं या जो नए कैंडिडेट हैं या जो स्टिल कंटिन्यू कर रहे हैं, welding में कंटिन्यू कर रहे हैं या ज़्यादा एक्सपीरियंस उनको नहीं है, उनके लिए कंप्लीट गाइड बना रहा हूं जिनको उनको समझ में आएगा कि welding होता क्या है, उसमें क्या क्या चीज़ होता है और जो ऑलरेडी वो फील्ड में है उनको और भी ज़्यादा नॉलेज मिल सकता है। welding एक वास्ट फील्ड है और इसमें जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत है। welding में आप टेस्टिंग में अपना करियर बना सकते हो, एज ए welding इंस्पेक्टर आप अपना करियर बना सकते हो। आप welding के रिलेटेड जो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग है उसमें लेवल टू लेवल थ्री वगैरह कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप एपीआई का कुछ भी कोर्स करेंगे उसमें NDT का welding का रिलेशन पक्का रहता है जिसमें आपका welding का जरूरत पड़ता है। तो उसी हिसाब से आपको welding के बारे में नॉलेज होना बहुत बहुत ही ज़रूरी है। और अगर आपको उसमें कोई फील्ड में गहराई से नॉलेज है तो आपको वो फ्यूचर में बहुत ही हेल्प कर सकता है। तो आज का वीडियो जो है वो एक कंप्लीट गाइड है, कंप्लीट welding गाइड है फॉर द न्यू कमर्स और द वेल्डर्स। जो वेल्डर हैं वो welding कर रहे हैं, मगर welding का टेस्ट वगैरह जो होता है या welding का कुछ जो ज़्यादा प्रोसेसेस होते हैं उनके बारे में उनको नॉलेज नहीं रहता है, उन लोगों के लिए है, वो पता कर सकते हैं। और फोरमैन जो welding फोरमैन काम करते हैं उनके लिए भी है, या कोई प्रिलिमिनरी welding इंस्पेक्टर का अगर काम कर रहा है तो ये वीडियो उनके लिए जरूर ही फायदेमंद होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं a complete guide what relates to the welding from A to Z, all the things in brief. Okay, हम लोग डिटेल में नहीं जाएंगे, अगर आपको डिटेल में जाना है तो आप मेरा प्रीवियस वाला वीडियो दे सक, देख सकते हैं। एक एक टॉपिक को मैं डिटेल में उसको विस्तार रूप से बताया हूं। तो पहले दोस्तों welding होता क्या है? Welding is the process of joining two similar or dissimilar material with or without pressure and with or without filler substances.
आप जब welding कर रहे हो, आप कोई दो सिमिलर प्रोडक्ट ले सकते हो, कोई दो डिसिमिलर प्रोडक्ट भी ले सकते हो। उनको आप विथ प्रेशर में भी ज्वाइन कर सकते हो, विदाउट प्रेशर में भी ज्वाइन कर सकते हो। आप दोनों इंडिविजुअल सब्सटेंस को विथ फिलर मेटल भी ज्वाइन कर सकते हो, विदाउट फिलर मेटल भी ज्वाइन कर सकते हो। तो उसका डेफिनेशन बहुत सिंपल है कि welding is the process of joining two similar और dissimilar. You can join any two similar material और any two dissimilar material, sometimes with pressure और sometimes without pressure, and sometime with filler wire और sometime without filler wire. The concept should be clear for everybody. तो ये होता है welding का डेफिनेशन, जिसको हम लोग welding बोलते हैं। तो welding में हमारा जो आज हम लोग देखेंगे, welding में हम लोग क्या-क्या आज पढ़ेंगे, welding process और टाइप्स ऑफ welding क्या-क्या होता है, welding का इक्विपमेंट को क्या-क्या लगता है, वेल्ड design क्या होता है, welding में डिफेक्ट कौन सा आता है, disortion and its control, distortion कैसे होता है और उसको कंट्रोल कैसे किया जाता है, inspection and non destructive testing of welds, weld welding होने के बाद हम लोग उसका क्या इंस्पेक्शन करते हैं, या तो welding होने के टाइम में या welding होने से पहले हम लोग क्या इंस्पेक्शन करते हैं और उसका नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग क्या क्या किया जाता है, कौन सा थोड़े स्पेशल welding टेक्निक है और W P S P Q R और वेल्डर क्वालिफिकेशन क्या है। ये सब टॉपिक में अगर आप एक एक करके टॉपिक जाएँगे, इसका एक एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ जो कि पूरा विस्तार में है। आप पहले वीडियो देखो, देखने के बाद मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो लोग अपना करियर नया नया welding में शुरू कर रहे हैं या welding में उनको दिलचस्पी है, सीखने का मन है। ये वीडियो आप देखने के बाद आपको एक ओवरऑल आइडिया मिलता है। <clears throat> बाद में आप क्या करो, मेरा पुराना वीडियो में जाओ, <clears throat> उसमें आप विस्तार में पता करो कि वो टॉपिक के बारे में मैं विस्तार में बताया, तो आपको एक डिटेल नॉलेज उधर आएगा। ठीक है। तो एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है welding का? ये welding का एडवांटेज है, a good weld is as strong as base metal. हम लोग welding उसी लिए करते हैं क्योंकि हम लोग अगर दो डिसिमिलर या सिमिलर मेटल को ज्वाइन करते हैं, ठीक है, तो उनका स्ट्रेंथ जो है वो स्ट्रेंथ हमको welding में अचीव होना चाहिए, उससे ज्यादा हो, कम ना हो। ठीक है। तो a good weld is as strong as base metal. Base metal में जो स्ट्रेंथ होता है welding के टाइम में, वो स्ट्रेंथ वेल्ड मेटल का स्ट्रेंथ बेस मेटल से ज्यादा होना चाहिए, नहीं तो उसका बराबर का होना चाहिए। Low cost of general welding equipment, portable equipment, permit freedom in design, sorry, Lighter, smooth fracture, both similar and dissimilar metal can be joined, simplicity in design, easy of modification and additions and mechanism of welding process. ये कुछ एडवांटेजेस हैं welding के, हमको क्या एडवांटेज मिलता है। डिसएडवांटेज क्या है? हार्मफुल लाइट रेडिएशन। जब welding होता है उसमें लाइट का जो एमिशन होता है, रेडिएशन होता है, that is harmful, fumes and sputters. So safety is a important concern for welding, you have to be safety concerned. Okay, residual stresses and distortion due to high heat. जब welding होता है तो टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, इसलिए डिस्टोर्शन और रेसिडुअल स्ट्रेसेस डेवलप हो सकते हैं पेरेंट मेटल में आप जहां पर welding कर रहे हो। Change in metallurgical properties of base metal, अगर आप बराबर welding नहीं किए तब आपका मेटालर्जिकल प्रॉपर्टीज बेस मेटल में चेंज हो सकता है। Jigs and fixtures required to hold job, edge preparation required, skill labour, so these are some of the disadvantages. Okay, as compared to other joining process. हम लोग जॉइनिंग प्रोसेस बोल रहे हैं ना, this is one of the joining process, welding is one of the joining process. और भी बहुत सारे जॉइनिंग प्रोसेस है, रिवेटिंग है, रिवेटिंग भी हम लोग जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो there are lot of joining process. उसमें welding में वो जो बोल रहा है उसमें आपको एज प्रिपरेशन करना पड़ता है, स्किल्ड लेबर चाहिए, ठीक है, high standard of testing inspection चाहिए। These are some of the disadvantages. It is not actually disadvantage, it is a cost, it's low, higher cost required for this one. So welding को हम लोग कितना तरह से डिवाइड कर रहे हैं, gas welding, resistance welding, arc welding, advance welding and solid state welding, ठीक है। There are सब, I didn't, मैं पूरा इसमें नहीं डाला कितना welding है, there are lot of types of welding, but I selected some of the commonly used welding processes in industries, ठीक है। तो गैस welding हो गया oxyacetylene, air acetylene, oxy hydrogen, resistance welding butt, spots, seam and projection, arc welding carbon arc, metal arc, plasma arc, MIG और MEG, I didn't write MEG but MIG और MEG and TIG. Advanced welding electron beam, laser, solid state welding friction, ultrasonic, diffusion and explosion. तो welding processes क्या क्या welding process आज जनरली हम लोग थोड़ा देखेंगे। Arc welding, resistance welding, oxyfuel gas welding, other fusion welding process, solid state welding, weld quality, weldability and design consideration in welding, ठीक है। तो welding processes क्या क्या है? फ्यूजन welding हम लोग बोलते हैं, किसको फ्यूजन welding welding बोलते हैं? Coalescence is accomplished by melting the two parts be joined, in some cases adding filler metal to the joint. हम लोग क्या करते हैं, we are creating some arc, okay, by giving some external uh, power input.
उसमें हम लोग क्या करते हैं, sometimes we are adding the filler metal, sometimes we are not adding the filler metal. उसको हम लोग फ्यूजन welding बोलते हैं। बाद में सॉलिड स्टेट welding क्या बोलते हैं, हीट एंड और pressure are used to achieve coalescence. पहले उसको गर्म किया जाता है, बाद में विथ प्रेशर और विदाउट प्रेशर में दोनों को जोड़ने के लिए कोशिश किया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं सॉलिड स्टेट welding. क्या क्या है, forge welding, diffusion welding examples. और फ्यूजन welding में क्या है, arc welding, resistance spot welding, oxyfuel gas welding, उसके बारे में हम लोग आगे में बात करेंगे ये welding है क्या। तो आर्क welding में जनरली क्या होता है, a fusion welding process in which coalescence of the metal is achieved by the heat of an electric arc between an electrode and the work. उसमें क्या किया जाता है, कोई भी एंड को आइदर इलेक्ट्रोड और वर्क को पॉजिटिव या नेगेटिव में लगाया जाता है, जिसको हम रिवर्स और स्ट्रेट पोलैरिटी बोलते हैं, ठीक है। Straight polarity electrode negative, reverse polarity electrode positive. तो हम लोग करते हैं, बाद में जब पॉजिटिव और नेगेटिव को कंटेक्ट में लाया जाता है, then a spark is created. जब स्पार्किंग होता है तब हीट जनरेशन होता है, और due to that heat generation if sometimes we add the filler metal, sometimes we don't add the filler metal, हम लोग दोनों को जोड़ देते हैं, ठीक है, उसको आर्क welding बोला जाता है। Electric energy from an arc produces temperature more than 10,000 degree Fahrenheit, which is almost 5,500 degree centigrade, hot enough to melt any metal. Carbon steel का 1539 ऐसा कुछ है, okay, so it is 5500 degree centigrade the melting temperature. Most arc welding processes and filler metal to increase volume and strength of the weld joint. What is an electric arc? An electric arc is a discharge of electric current across a gap in a circuit. हम लोग समझने के लिए कोशिश कर रहे हैं जो BEGINNER हैं कि इलेक्ट्रिक आर्क कैसे क्रिएट होता है, बाद में करंट कैसे फ्लो करता है, करंट का सोर्स हम लोग कहाँ से लाते हैं। जनरली करंट का सोर्स हम लोग कहाँ से लाते हैं, जनरेटर से ला सकते हैं, रेक्टिफायर से ला सकते हैं, ट्रांसफार्मर से ला सकते हैं, ठीक है। वहाँ से लाके हम लोग एक पावर क्रिएट करते हैं। बाद में we bring the positive and negative material in contact with each other where there is a spark. Okay, हम लोग जो बात किए, we can make the spark and can create the heat up to 5500 degree centigrade, ठीक है। तो आर्क welding जैसे आपको इधर बताया गया है, आपको एक इलेक्ट्रोड, <clears throat> आपको एक इलेक्ट्रोड होल्डर इधर रहता है। इलेक्ट्रोड होल्डर से आप क्या करते हो, एक केबल इधर कनेक्टेड होता है, बाद में आपका इधर आपका इलेक्ट्रोड हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रोड ये हो गया वर्क पीस, और इलेक्ट्रोड और वर्क पीस को जब कनेक्ट में लाया जाता है, so there is a spark. Okay, so when there is a spark, sometimes we are using the filler metal और sometimes we are not using the filler metal, and we create a arc and we melt the filler metal and we can produce heat energy by which we can join two metals. Okay, तो कार्बन आर्क welding किसको बोलते हैं, ठीक है, अभी हम लोग एक एक करके टॉपिक में बात करेंगे। पहला आर्क welding में हम लोग बात किए थे आर्क welding क्या होता है, बाद में आर्क welding के बारे में हम लोग थोड़ा पढ़े, बाद में हम लोग डिसाइड करते हैं एक एक करके आर्क welding के बारे में। So first one is carbon arc welding. Carbon arc welding में क्या होता है, welding में be carried out in air और in inert atmosphere. Carbon arc welding में हम लोग क्या करते हैं, एक कार्बन रॉड रहता है जिसके ऊपर कॉपर कोटिंग रहता है, ठीक है, उसको हम लोग यूज करते हैं to create a spark. Okay, जब स्पार्किंग होता है then the heat energy will be developed and the heat energy will be developed at that time हम लोग दोनों को, दो मटेरियल को जोड़ सकते हैं। अगर उस हीट एनर्जी क्रिएशन के टाइम में आपको फिलर मटेरियल ऐड करना है तब आप फिलर मटेरियल ऐड भी कर सकते हो। फिलर मटेरियल may और मे not be used, जैसे बताया गया है इस मेथड में आप कभी फिलर मटेरियल यूज कर सकते हो, कभी यूज भी नहीं कर सकते हो। DC straight polarity is preferred to restrict electrode disintegration and amount of carbon going into the weld metal. हम लोग जनरली इस मेथड के लिए डीसी यूज करते हैं, DC straight polarity. Straight polarity में क्या बोला था, इलेक्ट्रोड नेगेटिव, ठीक है। This process is used to for welding steel, aluminium, nickel, copper and other alloys. This process is manually operated. It is an arc welding process where the coalescence is produced by heating the workpiece with an electric arc. ठीक है। Shielded metal arc welding, shielded metal arc welding या हम लोग उसको मैनुअल मेटल आर्क welding भी बोलते हैं। इसका और एक नाम क्या है, मैनुअल मेटल आर्क welding. इसको कोई कोई स्टिक welding भी बोलते हैं क्योंकि इलेक्ट्रोड स्टिक जैसा दिखता है इसलिए इसको स्टिक welding भी बोला जाता है। It is an arc welding process where the coalescence is produced by heating the workpiece with an electric arc set up between flux coated electrode. इसको इलेक्ट्रोड बोला जाता है, ठीक है, flux coated electrode and the workpiece. It is flux coated, उसके ऊपर फ्लक्स रहता है, बेयर मटेरियल के ऊपर फ्लक्स रहता है। The flux covering decompose due to the arc heating and perform many functions like arc stability, weld metal protection, etc. The electrode itself melts and supply the necessary filler metals. A big range of metal and their alloys can be welded. Welding can be carried out in any position. This process is manually operated. And I can say ये वाला जो मैनुअल मेटल आर्क welding है या shielded metal arc welding है, it is very popular process of doing welding, ठीक है, क्योंकि इसमें डिफेक्ट आने का चांसेस बहुत कम है compare to other processes. Manual metal arc welding या shielded metal arc welding में डिफेक्ट आने का चांसेस बहुत कम है और ये पॉपुलर नोन है और ये बहुत जगह पर यूज किया जाता है। Submerged arc welding, submerged arc welding क्या होता है, जिसमें हम लोग एक फ्लक्स यूज करते हैं और फ्लक्स के हम लोग फिलर वायर को क्या करते हैं, फ्लक्स के अंदर इसको हिडन आर्क welding भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसका जो फिलर वायर है it hides, it hide in inside the flux, okay, इसलिए उसको हिडन आर्क welding भी बोला जाता है, सबमर्ज्ड आर्क welding.
It is an arc welding process where the coalescence is produced by heating up with an electric torch arc set up by between a bare metal electrode, bare metal मैं बोला bare metal electrode and at the job. The arc and the electrode and molten pool remains completely hidden. Okay, इसलिए उसको hidden uh, arc welding भी बोला जाता है and visible being submerged in a blanket of granular materials. ठीक है. The continuously fed bare metal electrode metal and act as a filler rod. No pressure is applied for welding purpose. The flux served as a shield. इसमें प्रेशर का जरूरत नहीं होता है, ठीक है। The process may be semi automatic और ऑटोमेटिक। जनरली ऑटोमेटिक process का आता है, मगर कभी-कभी एक ऑपरेटर का जरूरत पड़ता है जहां पर कोई हैवी welding होना है, हाई प्रोडक्शन welding होना है, वहां पर सबमर्ज्ड आर्क welding को यूज किया जाता है, क्योंकि इसका प्रोडक्शन रेट बहुत हाई है। इसमें आप जो फिलर वायर यूज करते हो उसका डायमीटर जनरली ज्यादा होता है, three M M, four M M, five M M ऐसे होता है, उससे भी ज्यादा होता है। Tungsten inert gas welding, tungsten inert gas welding या टिग, इसको टिग बोला जाता है। It is an arc welding process where the coalescence is produced by heating the job with an electric arc stuck between a tungsten electrode and the job. The shielding gas is argon, helium, nitrogen, etc. Shielding gas हम लोग क्यों यूज करते हैं? To avoid oxidation, हमारा ऑक्सीडेशन को अवॉइड करने के लिए, ठीक है। तो शील्डिंग गैस इसमें क्या यूज किया जाता है? आर्गन, हीलियम, नाइट्रोजन। हम लोग पहले क्या पढ़े थे, जैसे सबमर्ज्ड आर्क welding में शील्डिंग कैसे किया जाता है? फ्लक्स से। बाद में शील्डेड मेटल आर्क welding में फ्लक्स से किया जाता है, ठीक है। टंगस्टन जो गैस कार्बन आर्क welding में कैसे किया जाता है? एक कार्बन रॉड यूज किया जाता है और कंप्रेस्ड एयर यूज किया जाता है, नहीं तो कभी-कभी एक गैस भी यूज किया जाता है टू मेक it sealed, ठीक है। A filler metal may be added if required. Always a filler metal, sometimes 90% times they use a filler metal, ठीक है। अगर फिलर मेटल नहीं यूज किया जाता है उसको ऑटोजेनस welding बोलते हैं। Autogenous welding means there is no filler metal is used, it is fused without filler metal, is called autogenous welding, ठीक है। In this process, a non-consumable electrode tungsten is used, a tungsten metal is used which is non-consumable, and, uh, they it is used to create the heat energy. Okay, तो इधर मैं कार्बन आर्क welding का कुछ फोटो लगाया हूँ। कार्बन आर्क welding कैसे होता है, बाद में सबमर्ज्ड आर्क welding कैसे होता है, टिग welding कैसे होता है और आपका मैनुअल मेटल आर्क welding कैसे किया जाता है। Metal inert gas welding, MIG, हम मिग और मैग दो है, metal inert gas, metal active gas. अगर एक्टिव गैस यूज किया गया then it is metal active gas welding, अगर इनर्ट गैस यूज किया then metal inert gas welding. Metal inert gas welding और फ्लक्स कोर्ड आर्क welding, उसमें कॉमन डिफरेंस है।
मेटल इनर्ट गैस welding में आप सॉलिड वायर यूज करते हो, मगर फ्लक्स कोर्ड आर्क welding में वायर के अंदर में फ्लक्स रहता है जो एक प्रोटेक्शन की तरह काम करता है। मगर metal inert gas welding MIG और मैग में एक इनर्ट गैस और एक्टिव गैस यूज किया जाता है प्रोटेक्शन देने के लिए। It is an arc welding process where its coalescence is produced by heating the job with an electric arc established between a continuous fed metal electrode and the job. No flux is used. No flux is used. Okay. But, uh, but the arc and the molten metal is shielded by an inert gas, okay, which may be argon, helium, carbon dioxide or a gas mixture. Based on continuous fed electrode, MIG welding process is much faster in compared to TIG welding and can produce deep penetration joints. All commercial metals and alloys can be welded. Then MIG welding ऐसा आपका रहता है जिसमें आपको गैस सिलेंडर रहेगा, रेगुलेटर फ्लोमीटर रहेंगे जिसमें आप देख सकते हैं कि आपका फ्लोमीटर कितना है, हाई प्रेशर गैस सिलेंडर रहेंगे, फिलर मेटल रहेंगे, filler metal this is the filler feeder जहाँ से वायर आके गन के थ्रू फीड होता है, वायर डीपर रहते हैं, वायर फीडर रहते हैं, constant voltage power source, power source रहेगा जहाँ से आपको पावर मिलेगा और welding टॉर्च या मिग गन भी उसके साथ रहेंगे। फ्लक्स कोर्ड आर्क welding में जैसे आपको पहले बताया MIG, MAG and FCAW, flux cored arc welding हम लोग जिसमें बोलते हैं, it is an arc welding process where flux, मैं जैसे आपको बताया flux cored wire, wire flux is inside the wire is used for welding. Flux do the oxidation protection as well as other properties. मैं आपको जैसे बताया हम लोग फ्लक्स और गैसेस वगैरह क्यों यूज करते हैं, to avoid the oxidation. A shielding gas, CO2, argon, helium, nitrogen, etc. is used to uh, avoid atmospheric contaminant of the molten weld pool. A filler wire is used for the welding in this process and high fume is produced and the welding is possible for defect and FCAW welding is very much productivity. Okay, high production is there. Shielding gas, मैं आपको जैसे पहले बताया shielding gas हम लोग क्यों यूज करते हैं। Shielding gas क्या करता है, protect the molten weld metal and heat affected zone from contamination from surrounding atmosphere, will also affect metal transfer characteristics and penetrations. कितना टाइप का आपका शील्डिंग गैस है, इनर्ट गैस है, आर्गन, हीलियम, रिएक्टिव गैस है, carbon dioxide, mixture of inert and reactive that is argon, oxygen, argon, CO2। हम लोग कभी-कभी मिक्सचर ऑफ गैस भी यूज करते हैं। शील्डिंग गैस प्रॉपर्टीज हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। आर्गन का क्या प्रॉपर्टी होता है। आर्गन गैस अगर आप यूज कर रहे हो then it is excellent arc stability, heavier than air. जो एयर से हैवी रहता है वो क्या करता है, एक प्रोटेक्शन लेयर बना देता है, ऑक्सीजन को अंदर घुसने नहीं देता है। हीलियम, Inert gas increased heat input, faster travel speed and lighter than air. Carbon dioxide increased heat input, good shielding and oxidation. Oxygen improve bead uh, wetting, arc stabilization and oxidation. Hydrogen improve uh, uh, bead uh, heat input and everything. Okay, these are some of the characteristics of shielding gases. Mode of metal transfer. आप जब welding करते हो, मिग मैग या एफ सी डब्ल्यू का welding करते हो या कोई दूसरा टाइप का welding करते हो, आपका डिपोजिशन रेट और आपका एनर्जी लेवल, आप कितना करंट दे रहे हो, ठीक है, उसी हिसाब से आपका क्या होता है, मेटल ट्रांसफर जो होता है उसका मोड चेंज होता है। तो इधर मैं एक ग्राफ बनाया हूं, अगर आप कम डिपोजिशन रेट चाह रहे हो और कम आपका एनर्जी लेवल है, then you will get a short arc, then it's globular, then it's pulse spray and then it's spray arc. Spray arc means the deposition rate is too high. If you see the uh, curve here, the deposition rate for spray arc is high. If the energy level will go high, the deposition rate will be very high and it will call as spray arc. ठीक है। इलेक्ट्रोस्लैग welding, मैं इधर कुछ दूसरा welding के बारे में भी आपको बताऊंगा जो आपके नॉलेज में रहे तो अच्छा है, आपको फ्यूचर में कभी जरूरत पड़ेगा तो आपको एक आइडिया आएगा। इलेक्ट्रो स्लैग welding कैसे किया जाता है, इधर इसका फोटो में लगाया हूं। It is an arc welding process wherein coalescence is produced by molten slag which melts the filler metal and surface of the work to be welded. Welding flux is added and melts it to form the slag arc heats. यहाँ पर एक welding flux use किया जाता है जो मेल्ट होके एक स्लैग क्रिएट करता है, इसको इसलिए हम लोग इलेक्ट्रो स्लैग welding बोलते हैं। Much thicker steel can be welded in a single pass. ये हाई प्रोडक्शन जॉइंट के लिए हम लोग इलेक्ट्रो स्लैग को यूज करते हैं, जिसमें फ्लक्स मेल्ट होके एक लेयर क्रिएट करता है स्लैग का, ठीक है। Electro gas welding, it is an arc welding process where it coalescence is produced by a gas or heat required for welding is obtained by maintaining a continuous electric arc between the electrode and the molten weld pool during the welding operation. ठीक है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक CO2 gas use करते हैं for welden molten weld pool को ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए, and only DC can be used for electro gas welding. Plasma arc welding में हम लोग क्या करते हैं, एक प्लाज्मा आर्क को हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। प्लाज्मा आर्क से हम लोग हीट क्रिएट करते हैं, बाद में फिलर मेटल ऐड करके हम लोग वो फिलर मेटल को पेरेंट मेटल से ऐड करते हैं और welding करते हैं। तो plasma arc welding is arc welding process where in coalescence is produced by heat obtained from a constructed arc step up between tungsten and alloy tungsten, ठीक है। वो जो प्लाज्मा क्रिएट होता है बाय ए टंगस्टन टिप।
Arc spot welding, it is an arc welding process at zero arc travel speed, where in coalescence between two coating surfaces is obtained with the help of spot formed by heating with air electric arc step up between tungsten electrode and one of the two closely fit surface. Tungsten हर जगह पर क्यों यूज किया जाता है? क्योंकि टंगस्टन नॉन कंज्यूमेबल होता है और उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है। It can create a lot of energy but at the same time it can not be consumed, ठीक है, इसलिए उसको टंगस्टन का टिप बहुत जगह पर यूज किया जाता है। स्टड वेल्डिंग, आप स्टड वेल्डिंग देखे होंगे बहुत सारे जगह पर। It is an arc welding process wherein coalescence produced by heating with an electric arc drawn between a metal stud bolt, rivet और a similar type of base metal. मान लो आपका एक लंबा चैनल है और उसके ऊपर आपको बोल्ट लगाना है। आप अगर बोल्ट को वेल्डिंग करते जाओगे एक एक करके, वो आपको बहुत टाइम टेकिंग भी होगा और उसमें आपको quality भी नहीं मिलेगा। उस टाइम में हम लोग क्या करते हैं, स्टड वेल्डिंग को यूज करते हैं। स्टड वेल्डिंग में एक इक्विपमेंट रहता है जिसमें आप बोल्ट को फिक्स कर सकते हो और डायरेक्टली जॉब के ऊपर उसको टच करके वेल्डिंग करा सकते हो, ठीक है। उसमें आपको स्ट्रेटनेस रहता है बोल्ट का और वेल्डिंग भी ज्यादा स्ट्रेंथ का होता है। जनरली इस टाइप का welding pins, bolts, studs, rivets और रॉड्स के लिए किया जाता है। Resistance welding process, resistance welding process में क्या किया जाता है, दोनों पीस को जोड़ा जाता है, बाद में बाय फोर्स पॉजिटिव और नेगेटिव पोल को पास लाया जाता है and it makes a spark and it will be connected with each other. Resistance welding is a group of welding process wherein coalescence is produced by the heat obtained from the resistance offered by the work pieces of the flow of electric current in a circuit in which the work is a part और by the application of pressure. इसमें प्रेशर ज्यादातर यूज किया जाता है, मगर इसमें याद रखने का no filler metal is added, इसमें फिलर मेटल ऐड किया नहीं जाता है। The different types of resistance weldings are as follows. कौन सा कौन सा रेजिस्टेंस वेल्डिंग है? Spot welding, similar type of resistance welding but the type of rod, type of piece they are using it is different, that's why we call it as a spot welding. नहीं तो सीम वेल्डिंग, सीम में आपका रोलर यूज किया जाता है, इसलिए दोनों सीम को ज्वाइन करने के लिए हम लोग रोलर यूज करते हैं, इसलिए हमको सीम वेल्डिंग बोलते हैं। बाद में क्या होता है, प्रोजेक्शन वेल्डिंग। प्रोजेक्शन वेल्डिंग में एक पीस को क्या किया जाता है, प्रोजेक्टेड करके दूसरे पीस के ऊपर डाला जाता है और बाद में प्रेशर अप्लाई किया जाता है, जिसमें वेल्डिंग होता है उसको प्रोजेक्शन वेल्डिंग बोलते हैं। This are different types of resistance welding, resistance butt welding, similar type but the electrode use is different type. Okay, अभी हम देखते हैं कि वेल्ड design क्या होता है। welding का design हम लोग कैसे करते हैं। Before an arc stock or metal the product must be design to serve its purpose. अगर आप उसका welding का design नहीं बनाओगे और आप welding करने के लिए जाओगे तब आपका welding फेल्योर हो सकता है। ठीक है, welding का बहुत ही महत्व रहता है, बड़ा बड़ा स्ट्रक्चर बनता है। अगर आप बराबर उसका वेल्ड design नहीं किए हो और वो welding आप कैरी आउट किए हो तो फ्यूचर में क्या होगा, welding क्रैक हो सकता है, welding तो टूट टूट सकता है, तो बहुत सारा नुकसान भी हो सकता है, धन हानि, आदमी लोग मर भी सकते हैं। इसलिए वेल्ड design करना बहुत ही जरूरी है। वेल्ड design करने के टाइम हम लोग क्या क्या करते हैं, environmental conditions leading to brittle fracture, creep, corrosion, welds, etc. Had to have to be considered before doing a design. At the same time, we have to find out which type of material is used, what is the welding method, everything we have to consider before going for the final weld design approval. तो जब welding design किया जाता है उसमें कौन से कौन सा फैक्टर लिया जाता है, मटेरियल सिलेक्शन, कौन सा मटेरियल यूज होगा, वेल्ड process सिलेक्शन, ठीक है, कौन सा मटेरियल हम लोग यूज करेंगे, बाद में हम लोग क्या करेंगे, उसमें कौन सा process सिलेक्शन किया जाएगा, जॉइंट design कैसा होगा एंड welding पोजीशन कैसा रहेगा। मटेरियल सिलेक्शन, हम लोग कैसे मटेरियल सिलेक्शन करते हैं। The primary requirement for selection of any structural material is weldability. आप जो मटेरियल सिलेक्ट कर रहे हो वो कितना वेल्डेबल है कि नहीं। बहुत सारा मटेरियल है जो वेल्डेबिलिटी के लिए उतना सही नहीं है, ठीक है, आप उसी स्टैंडर्ड का कोई दूसरा मटेरियल ले सकते हो जो weldable, it is more weldable, okay, compare to the earlier material. तो इसलिए आप जो मटेरियल चूज कर रहे हो, first find out whether it is its weldability is good or not. It should not be poor. Weldability is the capacity of a material to be welded under the fabrication condition imposed into a specific suitability design structure and to perform satisfactorily in the intended service. आपका जो सर्विस के लिए यूज हो रहा है, आपको कोई रेल का पटरी बनाना है, आपको रेल का डब्बा बनाना है, आपको हवाई जहाज जहाज बनाना है, आपको एक क्रेन बनाना है, सबका पर्पोज अलग अलग है। सब में जो लोड आएगा, किसी में वाइब्रेशन लोड आएगा, किसमें साइक्लिक लोड आएगा, किसमें सीयरिंग लोड आएगा, जिस तरह different different types of load आएगा, उसी हिसाब से हम लोग design करते हैं और उसी हिसाब से हम लोग उसका मटेरियल सिलेक्शन करते हैं। Weldability encompasses the following: metallurgical compatibility of a metal or alloy with any specific welding process, ability of the metal or alloy to be welded with mechanical, serviceability of the resulting welding joint.
तो हम लोग और क्या क्या चीज चीज चेक करते हैं जब हम लोग design करते हैं। कार्बन कंटेंट, उसमें कार्बन कंटेंट कितना है, ठीक है। The relative effect of other alloying element is exposed by carbon equivalent. Carbon equivalent हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं? Carbon plus manganese by six plus chromium plus molybdenum plus vanadium by five plus chromium by nickel by fifteen. इससे हम लोग क्या पता चलता है कि कार्बन इक्विवेलेंट इसमें कितना है। कार्बन इक्विवेलेंट से हमको क्या पता चलता है कि इसको कितना हीटिंग करना है, ठीक है, प्री हीटिंग कितना करना पड़ता है। Then weld process selection, welding design करते हैं पहले, बाद में हम लोग मटेरियल सिलेक्शन करते हैं, बाद में हम लोग क्या करते हैं उसके लिए कौन सा welding process use किया जाए, वो welding करने के लिए कौन सा प्रोसेस यूज किया जाए। The process of welding similar or dissimilar metal is selected according to the type of base metal, ferrous or non-ferrous. For ferrous metal, less thicker gas welding can be selected. For ferrous metal, large thickness of welding process can be chosen. The non-ferrous metal, metals brazing is chosen. Like that we have to find out. Metal inert gas welding, जो मैं आपको पहले बोला, MIG और MAG, and tungsten metal inert gas welding process are selected for aluminum based metals. You have to remember this one. Aluminum based metal जो होता है उसके लिए जनरली टिग या मिग का सिलेक्शन किया जाता है, क्योंकि इसमें इनर्ट गैस होता है तो प्रोटेक्शन अच्छा होता है, कोई आपको ऑक्सीडेशन का चांसेस कम होते हैं। Welding processes are also selected according to the position of welding. आपका कौन सा पोजीशन में है उस हिसाब से भी welding process सिलेक्ट किया जाता है। कुछ welding process होते हैं जो कुछ रेस्ट्रिक्शन पोजीशन में ही हो सकते हैं, जैसे सॉ welding हो गया, सॉ welding को आप फोर जी पोजीशन में welding नहीं कर सकते। Base base metal material, environment, capacity of facility, position, location of welding, availability of facility, ये सब चीज को आपको ध्यान में रखना पड़ता है। वेल्ड जॉइंट design, ये होने के बाद आप वेल्ड जॉइंट design करते हैं। वेल्ड जॉइंट कैसे design करेंगे? Selection and preparation of weld joint is an important step in the fabrication and weldment of and is very essential in the weld members. आप वेल्ड जॉइंट design करना एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आपका वेल्ड जॉइंट design गलत हो गया तो आपका मटेरियल का स्ट्रेंथ भी गलत हो सकता है, क्योंकि उसमें एडिशन ऑफ फिलर मटेरियल जितना होना चाहिए उतना कम हो सकता है, ठीक है। या आप ज्यादा किए तो आपको ये ज्यादा आपको कॉस्टली भी हो सकता है, जिससे आपका प्लांट को नुकसान भी हो सकता है। इसलिए वेल्ड जॉइंट design करना this is one of the important factor. The selection of weld joint for a particular type of weldment depend upon the following factor: base metal thickness कितना है, ज्योमेट्री कैसा है, magnitude and type of loading, cost of edge preparation, number of passes, ये सब चीज को हमको ध्यान में रखना पड़ता है। Welding जॉइंट जनरली कितना तरह के होते हैं? जनरली हमारे पास बॉट जॉइंट होते हैं, कॉर्नर जॉइंट होते हैं, एज जॉइंट होते हैं, लैप जॉइंट होते हैं और टी जॉइंट होते हैं। आप जॉइंट का डायग्राम देख के समझ सकते हो कि बॉट जॉइंट कैसे होता है, या कॉर्नर जॉइंट कैसे किया जाता है, या एज जॉइंट कैसे किया जाता है। By the image you can find it out.
तो इधर मैं एक चार्ट लगाया हूँ जॉइंट design का, square, single B, single bevel, single J, single U, single V, single double bevel, double J, इस तरह का एक जॉइंट का डिटेल लगाया हूँ, जिससे आपको एक आइडिया आएगा कि जॉइंट डिटेल्स कैसे, जॉइंट design, जो जॉइंट का जो हमारा जॉइंट design होता है वो कैसे बनाया जाता है और कितने तरह का जॉइंट design हम लोग बना सकते हैं। इधर मैं कुछ welding का पोजीशन के बारे में लगाया हूँ कि प्लेट पोजीशन के हिसाब से वेल्ड का पोजीशन कैसा होता है। अगर हम लोग बट welding करते हैं या फिलेट welding करते हैं तो हमारा पोजीशन कितना होता है, flat, horizontal, vertical and overhead. One G, two G, three G, four G, P A, P C, P F, P G and P, this is as per I S O standards. So fillet standard में उस फिलेट welding के हिसाब से same one F, two F, three F and four F. ये हो गया प्लेट का प्लेट पोजीशन, ठीक है। अगर हम लोग पाइप में आएँगे तो पाइप में सेम पोजीशन आएगा, इन एडिशन टू that हमको और तीन पोजीशन ज्यादा आ जाएँगे, five G, six G and six G R. Fillet में five F and six F. Five G, six G, six G R क्या है? फाइव जी पोजीशन में क्या होता है, आप डाउन में मारते हो, वर्टिकल में मारते हो, ओवरहेड में मारते हो, मगर इसमें आपको हॉरिजॉन्टल पोजीशन मिस हो जाता है। अगर आप फाइव जी में क्वालिफाई हो जाओगे तो आप तीन पोजीशन में क्वालिफाई हो, आप तीन पोजीशन में होल्डिंग मार सकते हो, one G, three G and four G. मगर अगर आपको हर पोजीशन में क्वालिफाई होना है तब आपको सिक्स जी पोजीशन में होल्डिंग मार के पास होना है, नहीं तो five G plus two G में क्वालिफाई होना है। सिक्स जी आर क्या है? सिक्स जी आर में एक रेस्ट्रिक्शन रिंग लगाया जाता है जिसमें आपको welding करने में डिफिकल्टी और होता है, इसलिए उसको सिक्स जी आर बोलते हैं, ठीक है। उस हिसाब से पाइप का इधर मैं कुछ चार्ट लगाया हूं, जैसे प्लेट में था पाइप में भी उसी तरह से सेम है। तो कुछ वेल्ड डिफेक्ट के बारे में दोस्तों बात करते हैं। वेल्ड डिफेक्ट क्या है, कितना तरह का वेल्ड डिफेक्ट है। जैसे क्रैक हो गया, क्रैक एक नॉर्मल वेल्ड डिफेक्ट है। The main cause of crack formation in weldment are as follows: rigidity of the joint, poor ductility of the metal, hardenability, high sulphur and carbon content, concave weld bead, high arc travel speed, electrode with high hydrogen content. मैं आपको जैसे बताया, मेरा पुराना वीडियो अगर आप देखेंगे उसमें वेल्ड डिफेक्ट के बारे में विस्तार में बताया गया है और उसका डिफेक्ट भी बताया गया है। मैं आपको जैसे पहले से बताया, ये वीडियो प्रिलिमिनरी जो welding में अपना करियर बना रहे हैं उनके लिए है और इनसे उनको एक आइडिया आएगा कि crack is a defect and it comes for this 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 reason. Crack a defect होता है और इसके लिए ये रीजन के लिए जनरली welding में क्रैक का डिफेक्ट आता है। बाद में लामेलर टियरिंग, लामेलर टियरिंग क्यों होता है? Is the result of very severe restraint of the joint, poor ductility and due to the presence of non-metallic inclusion running parallel to the plate surface. क्या होता है जब लामेलर टियरिंग क्यों आता है?
It can be seen in the metal of the parent metal in the HAZ, the crack usually running parallel to the plate surface. T and convergence are most susceptible for lamellar tearing and then other joints. Lamellar tearing, it's usually a forging defect. ठीक है, आपका इंक्लूजन रहने के टाइम में जब आप मेटल पोर करते हो, बाद में रोलिंग किया जाता है, अगर उसमें कुछ अंदर में फॉरेन मेटल रह जाता है during rolling it become flatten. ठीक है, फ्लैटन होने के बाद वो मटेरियल को welding करने के टाइम में that lamellar tearing defect can arises. Okay, incomplete penetration क्यों होता है? Small root gap, small bevel angle, less arc current, fast arc travel, इस सब चीज के लिए आपको इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन होने का चांसेस है। Welding with DC, weld wrongly held electrode, इस सब चीज के लिए इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन हो सकता है and this defect is rejected. ऐसा डिफेक्ट अगर आएगा आपका welding का स्ट्रेंथ ही नहीं रहेगा, इसको हम लोग रिजेक्टेड welding बोलते हैं। इसको काट के और एक बार welding करना पड़ता है। स्लैग इंक्लूजन, welding के टाइम में अगर आप बराबर स्लैग साफ नहीं करोगे, इंटर रन क्लीनिंग नहीं करोगे, बराबर चिपिंग या ग्राइंडिंग नहीं करोगे, तब आपका स्लैग इंक्लूजन आएगा। Inclusion may be in the form of slag or any other foreign metal. They are impurities which do not get a chance to float on the surface, get trapped in the solidifying weld metal. Inclusions lower the strength of the joint. Porosity and blow holes. Porosity blow holes क्यों आते हैं? क्योंकि आपका सील्डिंग बराबर नहीं रहता है। आप जब welding करते हो, अगर आपका फ्लक्स डैमेज है या आपका गैस इनसफिशिएंट गैस है, तब बाहर का ऑक्सीडेशन आके अंदर में पोरोसिटी बना सकता है या ब्लो होल्स बना सकता है। ठीक है। Lack of fusion, lack of fusion है lack of bonding between the parent metal and the weld metal और बिटवीन वेल्ड मेटल पासेस, यह होता है लैक ऑफ फ्यूजन। आपका दोनों रन के बीच में फ्यूज बराबर नहीं हुआ, ठीक है, इसको लैक ऑफ फ्यूजन बोलते हैं। This is a serious defect. Sputters, sputter generally आप हाई करंट यूज करते हो, एक्सेसिंग welding करंट यूज होता है, रॉन्गली पोलैरिटी आप यूज करते हो, लॉन्ग आर्क यूज करते हो, आर्क लो यूज करते हो, then spatter में कम। Spatter is not a very high defect, but spatter makes some uh, visual problem. Okay, आपको अगर विजुअली एक्सेप्ट करना है welding, आप स्पाटर है तो आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते। स्पाटर को बराबर क्लीन करके उसको बफिंग या ग्राइंडिंग करना चाहिए, ठीक है। अंडरकट, अंडरकट करंट अगर बहुत हाई रहेगा, welding speed is too fast, overheating due to continuous welding, faulty electrode manipulation, acute welding angle, bad surface preparation, ये सब चीज के लिए अंडरकट आ सकता है। और अंडरकट का एक एक्सेप्टेंस स्टैंडर्ड है, उतने से ज्यादा डेप्थ का अगर अंडरकट रहता है तो हम लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं। वो सारा चीज आप मेरे लास्ट वीडियो में पा सकते हो, कितना एक्सेप्टेंस स्टैंडर्ड है और कितना अंडरकट आप कौन सा जगह पर एक्सेप्ट कर सकते हो।
Overlap. An overlap occurs when the molten metal from the electrode flows over the parent metal surface without fusion on it. Okay, उसके ऊपर चला जाता है पेरेंट मेटल के ऊपर, जहाँ पर वो फ्यूज नहीं होता है, ठीक है। आप welding करते हो पेरेंट मेटल के साथ फ्यूज होने के लिए, अगर पेरेंट मेटल के साथ फ्यूज नहीं होके वेल्ड मेटल पेरेंट मेटल के ऊपर बैठ गया और उसके साथ कुछ बॉन्डिंग नहीं हुआ तो उसका स्ट्रेंथ ही नहीं आएगा, उसको हम लोग बोलते हैं ओवरलैप। क्यों होता है? Low current, slow arc travel speed, long arc, too large diameter electrode, improper joint geometry, etcetera. Distortion, distortion क्यों होगा? It's a result of uneven expansion and contraction of heated metal. Distortion also a defect. Distortion अगर हो गया तो आपका ओरिजिनल रिक्वायरमेंट जो होगा वेल्ड design के हिसाब से, वो हिसाब से आपको नहीं मिलेगा, it may be change. तो डिस्टोर्शन को कंट्रोल करना चाहिए। डिस्टोर्शन कैसे कंट्रोल करते हैं आगे हम लोग पढ़ेंगे। टाइप्स ऑफ डिस्टोर्शन, कितना तरह का डिस्टोर्शन होता है? लॉन्गिट्यूडनल, ट्रांसवर्स एंड एंगुलर, ठीक है। लेंथ में हो सकता है, ट्रांसवर्स में लेंथ, लेंथ वाइज हो सकता है, या ट्रांसवर्स हो सकता है, या आपको एंगुलर भी हो सकता है, ठीक है। ऐसे एंगुलर जैसे बना है, एंगुलर भी हो सकता है। तो कैसे किया जाता है distortion control? By tack welding, by the using jigs, clamps and fixtures, pre heating करके, यूनिफॉर्म प्री हीटिंग करके या प्री सीटिंग करके हम लोग डिस्टोर्शन कंट्रोल कर सकते हैं। जिग्स फिक्सर्स कैसे यूज किया जाता है? आपको अगर दो प्लेट को यूज करना है, welding करना है, तो आप जिग्स या फिक्सर्स का यूज कर सकते हो, नहीं तो आप स्टिच welding कर सकते हो। कंटिन्यूअस welding नहीं करके स्टिच welding कर सकते हो, जिससे आपको क्या होता है, हीट इनपुट कम होता है, ठीक है। हीट इनपुट कम होने से आपका प्लेट बेंड नहीं होता है, डिस्टोर्शन नहीं होता है। बैक स्टेप welding कर सकते हो, first this one, first one, then two, then three, like that you can do the welding. And by this back step welding you are not giving a continuous heat. आप इधर कंटिन्यूअस हीट नहीं दे रहे हो, आप थोड़े जगह पर दे रहे हो, थोड़े जगह पर दे रहे हो, जो ठंडा होने बाद वो डिस्टोर्शन कंट्रोल हो जाता है। अगर आप कंटिन्यूअस हीट दे रहे हो तो आपको लॉन्गिट्यूडिनल डिस्टोर्शन होने का चांसेस है। इंटरमिटेंट welding, आप क्या करते हो, कंटिन्यूअस welding नहीं करके पहले एक जगह पर करते हो, बाद में उसको अपोजिट में करते हो, जिसको इंटरमिटेंट welding बोलते हैं। इसमें आपको हीट इनपुट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है और प्लेट डिस्टोर्शन होने से बच जाता है। बाद में NDT क्या है, हम लोग welding के बारे में पता कि welding क्या होता है, welding का प्रोसेस क्या होता है, welding का डिफेक्ट क्या होता है, डिस्टोर्शन क्या होता है, वेल्ड design कैसे किया जाता है, welding का प्रोसेस कैसे सिलेक्शन किया जाता है, वेल्ड का जॉइंट design कैसे किया जाता है, वेल्ड जॉइंट design कितने तरह के हैं, पोजीशन कितने तरह के हैं, ये सब चीज हम लोग देखें। अभी हम लोग पता करेंगे कि NDT कितना महत्व रखता है welding में। मैं आपको जैसे पहले से बताया, अगर आपको पता करना है कि NDT के बारे में विस्तार में पता करना है तो आप मेरे प्रीवियसली वीडियो में जाइए, उधर हर एक प्रोसेस का विस्तार में मैं बताया हूँ कि एक एक प्रोसेस का विस्तार में बताया गया है। तो चलिए इधर थोड़ा बात कर लेते हैं NDT के बारे में। Visual testing, penetrant testing, magnetic particle testing, ultrasonic testing and radiographic testing.
तो विजुअल टेस्टिंग क्या होता है? विजुअल टेस्टिंग में हम लोग जनरली गेज यूज करते हैं, कॉम्बिनेशन गेज हो गया या फिलेट वेल्ड गेज हो गया, जिसमें हम लोग welding का उसका थ्रोट, उसका लेग लेंथ, उसमें कुछ विजुअली कोई स्पाटर है, पोरोसिटी है या अंडरकट है, ये सब चीज हम लोग विजुअल इंस्पेक्शन में आइडेंटिफाई कर सकते हैं, या मिसमैच है, ऐसे कुछ हम लोग देख सकते हैं। Inspection objects surface visual is called visual inspection, may or may not use accessories, gauge and identifying the dimension of the surface, magnifying glass, borescope, thermal chocks, thermocouples, that are things are used. इसमें एडवांटेज क्या है? It is simple, less training required and relatively low cost equipment. And disadvantage क्या है? It's low and inspection fatigue is more and surrounding environment factor are important. मैं मानता हूँ visual inspection is very important tool for welding. अगर आप विजुअली इंस्पेक्ट welding में करेंगे तब आप बहुत सारे डिफेक्ट को एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर जो सब सरफेस डिफेक्ट है जो अंदर है हम लोग नहीं देख सकते हैं, that is okay, but visual inspection में भी हम लोग वेल्ड जॉइंट के बहुत सारे डिफेक्ट आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसको टाइम रहते एलिमिनेट भी कर सकते हैं। बाद में पेनेट्रेंट इंस्पेक्शन, पेनेट्रेंट इंस्पेक्शन में क्या है, जो विजुअली दिखाई नहीं देता है मगर अंदर में कुछ क्रैक है which is open to surface, very fine hair cracks, hair um, very fine pinholes or porosities which cannot be identified in visual inspection, we can find it in penetration, penetrant inspection. इसमें क्या होता है? It reveals discontinuities open to the surface by the seepage of a liquid penetrant medium with a surface open discontinuity which seeps out after removing the excess penetrant, revealing the discontinuity. ठीक है। स्टेजेस ऑफ पेनेट्रेंट टेस्टिंग का क्या क्या होता है? पहले प्री क्लीनिंग करना पड़ता है, बाद में application of penetrant, then dwell time. Dwell time is very important. If the dwell time is not maintained, then you cannot find out the proper defects. Cleaning up excess penetrant, application of developer, inspection and post cleaning. Advantage, मैं इधर कुछ फोटो लगाया हूं आपका पेनेट्रेंट टेस्टिंग में कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है। इधर there is some porosities or pinholes, there are some porosities. After penetrant testing it has come out. Okay, simple method. Here some porosities and it looks like there is a longitudinal crack or something, but it is okay, something like that. Simple method, easy to train person, cheap, quick, open, only open defects can be detected. The only disadvantage in PT is only open defects. It is if there is any subsurface defect, we cannot find out in penetrant testing. Magnetic particle testing, इसमें क्या होता है, हम लोग सब सरफेस डिफेक्ट भी कुछ आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Sub surface defect up to what depth?
Max six M M, max six M M we can find out. इसमें क्या किया जाता है, ऑब्जेक्ट को पहले मैग्नेटाइज किया जाता है, बाद में अगर उसके बीच में कुछ गैप है तो there is two opposite pole will be created, north pole and south pole. और हम लोग जब क्या करेंगे, मैग्नेटिक पार्टिकल जब डालेंगे, ठीक है, तो क्या होगा, due to this attraction north and south pole, magnetic particle जहां पर क्रैक होगा या जहां पर डिसकंटिन्यूटी होगा उधर वो एक इंडिकेशन शो करेगा, उससे हम लोग पता कर सकते हैं कि उधर एक डिफेक्ट है, उसको हम लोग मैग्नेटिक पार्टिकल इंस्पेक्शन बोलते हैं। तो types of magnetic particle, types of magnetization, आप मैग्नेटाइजेशन कैसे करोगे, पहले मैग्नेटाइजेशन करोगे बाद में ही मैग्नेटिक पार्टिकल डालोगे। तो there are different methods of magnetization, कैसे करता है, yoke method, prod method, coil method, ठीक है, central conductor method, head shot method, there are different types of methods. Head shot, this is yoke, this is prod type, this is central conductor, this is coil type, ठीक है। इसका पूरा विस्तार में आप मेरे वीडियो में देख सकते हो, मैग्नेटिक पार्टिकल इंस्पेक्शन का एक दूसरा वीडियो में बनाया हूँ। मैग्नेटिक मीडियम कैसा रहता है, जो आप मैग्नेटिक मीडियम जो डालते हो ड्राई भी रह सकता है, वेट भी रह सकता है, फ्लोरोसेंट भी रह सकता है, नॉन फ्लोरोसेंट भी रह सकता है। फ्लोरोसेंट वाला जो है वो हम लोग जनरली बोल्ट वगैरह में यूज करते हैं to find it out very clearly. जब आप अल्ट्रावायलेट लाइट में देखोगे, because for this one it need ultraviolet light, जब आप अल्ट्रावायलेट लाइट में देखोगे it looks very clear. Magnetic medium dry, हम लोग कैसे ड्राई मीडियम यूज करते हैं, medium about 30 to 50 microns, mixture of spherical and elongated powders. Spherical shape helps in mobility and elongated shape helps in alignment and magnetic field. जो मैग्नेटिक मीडियम यूज करते हैं वो ड्राई मीडियम वो कैसे होता है, वेट मीडियम में हम लोग कैसे यूज करते हैं। Oxides of iron used in suspension with water, kerosene and petroleum oil, size is 20 to 30 micron and more sensitive than dry medium. Demagnetization बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मैग्नेटाइजेशन किए, बाद में मैग्नेटिक मीडियम डाले, बाद में डिफेक्ट आइडेंटिफाई किए, डिफेक्ट रेक्टिफाई किए, डिफेक्ट रेक्टिफाई करने के बाद आपको डीमैग्नेटाइजेशन करना पड़ेगा। अगर आप डीमैग्नेटाइज नहीं करोगे तो इक्विपमेंट के ऊपर उसका फ्यूचर में इफेक्ट आएगा, जब वो ऑपरेशन में काम करेगा उसका इफेक्ट आएगा और उसका डिफॉर्मेशन हो सकता है। इसलिए हमको डीमैग्नेटाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। Residual magnetic effect further operation such as welding. Demagnetization is preferably done with AC. Object is moved slowly away from the coil and the demagnetization will be done. Advantage और disadvantage क्या है? इसमें एडवांटेज है for detecting surface and subsurface. PT में क्या था? Only surface. Can be tested rapidly, not very costly, relatively less skill required for the testing. Disadvantage क्या है? Only useful for ferromagnetic. हम लोग जो मैग्नेटिक मटेरियल है, ठीक है, हम लोग स्टेनलेस स्टील को नहीं कर सकते। Stainless steel is not magnetic material, okay. हम लोग जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है खाली उसी को ही कर सकते हैं। Demagnetize may be required for many of the parts, ठीक है।
Ultrasonic testing, PT, MT, then UT. UT में क्या किया जाता है, a beam of high frequency wave is introduced into the test object which gets reflected from the surface of any discontinuity. Used to detect and locate the surface and internal discontinuities. ठीक है, अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग में हम लोग एक हाई फ्रीक्वेंसी वेव यूज करते हैं, जिससे हम लोग क्या करते हैं, एक डिफेक्ट को आइडेंटिफाई करते हैं। अगर डिफेक्ट में कुछ डिसकंटिन्यूटी होगा तो डिफेक्ट का एक रिटर्न पल्स हमको आइडेंटिफाई करेगा in a CRT display that there is a defect. ठीक है, अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग जैसे यहाँ पर एक प्रोब रखा गया, एक साउंड वेव छोड़ा जाता है, sound wave travels there and then return back from the bottom. That means there is no obstacle. Okay, but in this case if there is an obstacle, it doesn't reach to the bottom, it comes from the middle person. तो हमको पता चलता है कि बीच में कहीं पर एक डिफेक्ट है जहां से वो वापस आया। ठीक है, अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग का प्रिंसिपल वही है। इधर क्या हुआ, जब पहले one wave is go, one wave is transmitting, it hit to the bottom, then it goes to the top side, so we get two full amplitude. मगर इधर क्या हुआ, we get one full amplitude and one half amplitude. Okay, because full amplitude when we put the probe and half amplitude when it doesn't reach to the full person and it come back. Okay, it's uh, it must be reached to this level, but it doesn't reach, that's why there is a defect. Ultrasonic testing. Ultrasonic testing में कितने बहुत तरह का तरीके हैं हमारे। पल्स इको टेक्निक उसमें एक है जिसमें transducer act as a pulser and receiver act can detect the location and depth of the defect. इसमें हम लोग लोकेशन और उसका डेप्थ क्या है वो भी पता कर सकते हैं। And only one side access is required. हम लोग पल्स इको टेक्निक में हमको दोनों साइड में प्रोब रखने का जरूरत नहीं है, हम लोग एक साइड में प्रोब रख के पता कर सकते हैं कि डिफेक्ट कहाँ तक है। ठीक है, बाद में आता है थ्रू ट्रांसमिशन। थ्रू ट्रांसमिशन में क्या होता है, separate transmitter and receiver is used, accurate alignment and of transmitter and receiver is required and cannot locate the depth of defect. इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक ट्रांसमीटर यूज करते हैं, एक रिसीवर यूज करते हैं, और ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों एक्यूरेट लोकेशन में होना चाहिए। बाद में आ गया रेडियोग्राफिक टेस्टिंग। रेडियोग्राफिक टेस्टिंग में हम लोग क्या करते हैं, वी एम्प्लॉय एक्सरे और गामा रे। ठीक है, दो तरह का हम लोग रेडिएशन यूज कर सकते हैं, आइदर एक्सरे कर सकते हैं, नहीं तो गामा रे यूज कर, कर सकते हैं। To penetrate an object, detect discontinuities by recording the difference on a rec-, uh, recording device. हम लोग क्या करते हैं, एक रेडिएशन सोर्स छोड़ते हैं, जो रेडिएशन सोर्स एक मेटल पीस को, अ, पार करके एक फिल्म के ऊपर उसका इंप्रेशन दिखाता है, and this impression shows what are the integrity of the metal parts. ठीक है, for internal flaws we can find out in radiographic testing. We have a permanent record because we got a X-ray film, and radiation safety is a major concern because it can harm the people life. Okay.
बेसिक प्रिंसिपल क्या होता है, ये हो गया आपका रेडिएशन सोर्स, जहां से आपको रेडिएशन आता है, ठीक है, रेडिएशन आता है, radiation will pass through this, radiation is pass through this metal surface and this metal surface, whatever the radiation pass through, and if there is a defect here, this one will show in this film and the film is here. Okay, the film is here. So radiography में हम लोग क्या करते हैं, पेनेट्रोमीटर यूज करते हैं to check whether our radiation is appropriate, to check the defect. Okay, जो डिफेक्ट आ रहा है अगर पेनेट्रोमीटर में बराबर पेनेट्रोमीटर शो कर रहा है, that means the defect is also correct. Use penetrometer for ensuring the quality of radiography procedure. आपका quality बराबर है कि नहीं। Penetrometer are hole type and wire type. Sufficient radiographic density is required for the radiographer for proper evaluation. Technique क्या क्या यूज करते हैं हम लोग जनरली रेडियोग्राफी के लिए? सिंगल वॉल सिंगल इमेज। जब रेडियोग्राफी पास किया जाता है in a single wall and a single film is used, then single wall single image, double wall double image, okay, then panoramic जिसमें सोर्स को अंदर से एक्सपोज किया जाता है, and double wall single image, ठीक है। इधर एक फिल्म के बारे में दिखाया गया है कि टंगस्टन इंक्लूजन है, इसमें एक डिफेक्ट आया है, इसमें एक पोरोसिटी का भी डिफेक्ट है, और इधर वायर जो लगाया लगाया गया है, जैसे पेनेट्रोमीटर में बताया, this is penetrometer to find out whether it is proper और नॉट। बाद में welding प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन क्या है, अभी हम लोग welding के बारे में पूरा पता किए, डिफेक्ट के बारे में, design के बारे में, उसका NDT के बारे में। बाद में आप जब एक welding प्रोसीजर डब्ल्यूपीएस बनाओगे, आपका तीन चीज होता है, welding procedure specification, procedure qualification record and welding welder performance qualification. Okay, उसके बारे में एक अलग सा वीडियो ऑलरेडी मेरा बना हुआ है जिसमें आप पता कर सकते हो कि डब्ल्यूपीएस कैसे बनाते हैं, पीक्यूआर कैसे बनाते हैं और वेल्डर का क्वालिफिकेशन टेस्ट कैसे होता है, उसका क्वालिफिकेशन रेंज कैसे फाइंड आउट किया जाता है, all according to ASME section 9। ठीक है, तो इधर हम लोग एक ब्रीफली पता करेंगे welding प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन क्या होता है। From a designer point of view, the properties of weld joint are designed as follows: weld metal chemistry, ultimate tensile strength, the yield point, percentage elongation, hardness and impact strength. तो welding procedure specification क्या होता है? It's a written qualified welding procedure prepared to provide direction for making production weld to code requirements, to make a smooth welding. ठीक है, स्मूथ welding कोड रिक्वायरमेंट के हिसाब से करने, करने के हिसाब से जो प्रोसीजर बनाया जाता है उसको welding प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन बताया जाता है। तो each of the welding procedure specification shall be qualified by the welding to test coupons and the mechanical testing of specimen cut from the coupon. The data from the test and the result are recorded in the PQR. पहले PQR बनाया जाता है, बाद में एक PQR से बहुत सारा WPS बनाया जाता है। ठीक है, तो प्रोसीजर क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड में हम लोग बहुत सारे टेस्टिंग करते हैं, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। डब्ल्यूपीएस में भी हम लोग बहुत सारे टेस्टिंग करते हैं, बाद में PQR पीएस बनने के बाद हम लोग क्या करते हैं, वो W P S approve W P S एक वेल्डर को देते हैं टेस्ट पीस में मारने के लिए। वेल्डर वो टेस्ट पीस को as per that approve W P S welding करता है। अगर वो welding मारने के बाद हम लोग कुछ रिक्वायरमेंट ऑफ टेस्टिंग है वो टेस्टिंग करते हैं, अगर वो उसमें पास होता है तब हम लोग वो वेल्डर को सर्टिफाइड वेल्डर बोल के बोलते हैं और वो उसको हम लोग अलाउ करते हैं प्रोडक्शन वेल्ड में welding करने के लिए। तो जब हम लोग welding प्रोसीजर स्पेसिफिकेशन एक लिखते हैं उसमें हम लोग क्या क्या चीज ऐड करते हैं, कौन सा प्रोसेस में welding किया, बेस मेटल क्या था, जॉइंट design क्या था, फिलर मेटल क्या था, welding पोजीशन क्या था, ये सब चीज हम लोग उसमें इंक्लूड करते हैं। उसमें pre heating, interpass, post heating, electrical characteristic, post weld heat treatment, gases और टेक्निक्स भी निकाल डाला जाता है। बाद में एक डबल पीएस में जनरली तीन तरह का वेरिएबल्स रहते हैं, एक होता है एसेंशियल वेरिएबल, एक सप्लीमेंट्री और एक नॉन एसेंशियल वेरिएबल। इस सब के बारे में आप अभी पता करेंगे। एसेंशियल वेरिएबल क्या होता है? When changed beyond the allowable limit, जो अलाउबल लिमिट है उसके हिसाब से अगर वो चेंज होता है तब हमको क्या करना पड़ता है, we need a requalification or certification because that's why it is called essential variable. अगर आप उसको चेंज करते हो तो आपको रिक्वालिफिकेशन करना पड़ेगा। सप्लीमेंट्री एसेंशियल वेरिएबल में क्या होता है, in case where a procedure qualification is applied, weldment going for a notch toughness test, this is very important. अगर impact test और notch toughness test है then all supplementary essential variable become essential variable. ठीक है, अगर आपका वो वो डबल पीएस में आपको notch toughness test by impact test का जरूरत पड़ता है तब आप क्या करोगे, जो सप्लीमेंट्री एसेंशियल वेरिएबल होगा that become essential variable and if you change those supplementary essential variable during the process then you need a requalification. Non essential variable क्या होता है, those welding variables which when changed during welding do not cause, कुछ भी इफेक्ट नहीं करता है, to alter the desired weld properties are classified under non essential category. They are just altered in the WPS. Hence, production weld in such altered parameter could be continued without any requalification or certification. Non-essential variable के लिए आपको requalification और certification करने का जरूरत नहीं है। दोस्तों, ये मेरा एक प्रयास था मेरे उन दोस्तों के लिए बताने के लिए जो नए फील्ड में आए हैं या नए नए welding में सीखने के लिए चाहते हैं। अगर आप इस स्लाइड देखोगे तो आपको एक ओवरऑल आइडिया मिलेगा आप कैसे welding के बारे में पता कर सकते हो और अपने प्रोफेशनल लाइफ में यूज कर सकते हो। बाद में अगर आपको हर कोई टॉपिक में विस्तार में पता करना है तब आप क्या कर सकते हो, आप आ, मेरे जो पुराने वीडियो हैं जिसमें विस्तार में बताए गए हैं डिफेक्ट के बारे में, प्रोसेस के बारे में, NDT के बारे में, वहां पर जा सकते हो और, और भी विस्तार से वो टॉपिक को जान सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो आपके दोस्तों के साथ शेयर करिए, वीडियो को लाइक, लाइक करिए और वीडियो में कमेंट दीजिए। मैं आपके लिए ऐसे नए नए वीडियो और भी आगे लाता रहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।